Hello all of you, welcome back to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक कैंडल वैक्स रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि उनके मन में क्या चल रहा है आपके लिए। ये रीडिंग व्यूअर्स पूरी तरह से timeless होती है क्योंकि इसमें जो शेप्स एंड साइजेस होते हैं वैक्स के, उसको मैं अपनी इंट्यूशन के थ्रू इंटरप्रेट करती हूँ और आपको चैनल करती हूँ। तो हो सकता है ये किसी के साथ एक्यूरेटली मैच करे, हो सकता है किसी के साथ सिर्फ कुछ परसेंट मैच करे, ओके, और किसी के साथ बिल्कुल मैच ना करे, ये भी पॉसिबल है। तो व्यूअर्स, आप लोगों को ओपन माइंडेड होकर ये रीडिंग सुननी है। ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है, हर उम्र के व्यक्ति के लिए है, timeless है। जब भी आप इस वीडियो तक पहुंचेंगे यह आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा, ओके। और अगर आप Dream Tarot channel पर पहली बार आए हैं तो subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई रीडिंग लेकर आऊँ सबसे पहले वो आप तक पहुँच सके, ओके। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि मैं पर्सनल रीडिंग्स नहीं देती, तो कमेंट्स में दिए हुए किसी भी कॉन्टैक्ट डिटेल पर विश्वास ना करें, ओके। आइए चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं और आपका समय व्यर्थ नहीं करते। हम्म, ओके, उनके मन में क्या चल रहा है आपके लिए? मुझे लगता है व्यूअर्स वो स्टेप बाय स्टेप आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। स्टेप बाय स्टेप ये मैसेज चैनल हो रहा है कि वो स्टेप बाय स्टेप बढ़ना चाहते हैं आपकी तरफ। या मुझे यहाँ एम नज़र आ रहा है, एम, एम फॉर मैंगो, मुझे एम नज़र आ रहा है। तो हो सकता है कि आपके उनके नाम में एम है या but there is something about M, March maybe, I don't know.
मुझे ना ऐसा लग रहा है जैसे कोई दीपक में कोई जोत जल रही है। हो सकता है व्यूअर्स कि आपको ऐसा लगता है कि कनेक्शन ऑलमोस्ट एंड हो गया है, पर ऐसा है नहीं। अब भी दीपक में वो जोत जलने का मतलब है कि अभी भी इस कनेक्शन में बहुत कुछ है, अभी भी ये कनेक्शन you know चल रहा है या अभी भी आप लोगों के रिश्ते में वो बात है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि उनका प्यार ख़त्म हो गया है या वो भूलने का प्रयास कर रहे हैं आपको, तो ऐसा नहीं है। वो अभी भी आपको बहुत याद करते हैं, अभी भी उनका प्यार उतना ही है। Okay, I can see two horns, two horns यानी दो सींग नज़र आते हैं, जैसे किसी बैल के दो सींग होते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है हॉर्न्स देखकर कि कुछ तो यहाँ पर ऐसा है जो थोड़ा नेगेटिव कह लीजिए, डेंजरस, डेंजरस तो काफ़ी एक्सट्रीम वर्ड हो जाएगा, बट कुछ नेगेटिव है। यस, हो सकता है ये जो टू हॉर्न्स मुझे नज़र आ रहे हैं ये आपके पर्सन व्यूअर्स थोड़ा नेगेटिव हो रहे हैं। प्यार आपसे वो उतना ही करते हैं, स्टेप बाय स्टेप आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, लेकिन मुझे लगता है कुछ नेगेटिव इनकी लाइफ में चल रहा है। कोई जेलस है, कोई कंट्रोलिंग है, डोमिनेटिंग है, पर कुछ नेगेटिव है यहाँ पर। हो सकता है इनके फैमिली में कोई मेल फैमिली मेम्बर या कोई फीमेल फैमिली मेम्बर कोई हैं जो थोड़े से डोमिनेटिंग हो सकते हैं। यस, हम्म, ऐसा लगता है, एक सेकेंड, हम्म, व्यूअर्स ऐसा लगता है जैसे आपके पर्सन कुछ बहुत टाइम से बताना चाहते हैं आपको। यस, हो सकता है अपनी फीलिंग्स कन्फेस करना चाहते हैं और अभी तक कर नहीं पाए हैं, but they do want to tell you something. Question mark, question mark. ऐसा लगता है जैसे उनके पास कुछ सवाल हैं और शायद वो सवाल वो आपसे पूछना चाहते हैं।
हो सकता है ये एक लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो काफ़ी लोगों के लिए, आपके पर्सन किसी दूसरी स्टेट या सिटी में रहते हों, पॉसिबल है। काफ़ी लोग ऑनलाइन मिले हों, ये भी हो सकता है व्यूअर्स यहाँ पे। But there is also a ring, शायद वो आपको अंगूठी देना चाहते हैं या रिश्ते को ऑफिशियल करना चाहते हैं। एक कटी हुई पतंग जो होती है, जिसकी कोई डोर नहीं होती है, जिसकी डोर कोई संभाल नहीं रहा होता है, मुझे ऐसी पतंग यहाँ पर नज़र आई है। ऐसा हो सकता है व्यूअर्स कि जैसे वो क्लूलेस हैं, इसीलिए उनको कुछ पूछना है, कुछ क्लियर करना है। शायद वो आपकी फीलिंग्स को लेकर श्योर नहीं है, उनको उनको नहीं पता कि आप मूव ऑन कर चुके हो या अभी भी आपके अंदर वो इमोशंस बाकी हैं, दे डू नॉट नो. अच्छा व्यूअर्स, कोई ऐसा ज़रूर है जो आप लोगों के रिश्ते से जेलस है, ये कोई फीमेल हो सकते हैं, मेल हो सकते हैं, लेकिन ये कोई ऐसा इंसान है जो आप लोगों को एक साथ देखकर बिल्कुल खुश नहीं है। क्योंकि जब भी मैं यहाँ पर ऐसा देख पा रही हूँ कि कुछ दो चीज़ें टकरा रही हैं, मिल रही हैं, तो डेफिनेटली उसमें कुछ ना कुछ ब्रेकेज आ रहा है बार बार। जब भी कोई मिलने की कोशिश कर रहा है, कुछ टूट रहा है। यस, हो सकता है आपके पर्सन को कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम या करियर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम चल रही है, तो शायद वो अपने फाइनेंसेस पर भी इस समय बहुत फोकस कर रहे हैं, अपने करियर को लेकर भी परेशान हैं, वहाँ भी फोकस कर रहे हैं। तो ये पैरेलल चल रहा है, साथ साथ ये भी चल रहा है कि लव लाइफ में तो ये है ही, लेकिन वो फाइनेंशियली भी काफ़ी स्ट्रेस में है। वो क्या पूछना चाहते हैं आपसे? कहीं ना कहीं आपकी फीलिंग्स को लेकर ही क्लैरिटी चाहिए, क्योंकि वो खुद क्लूलेस हैं कि आपकी फीलिंग्स क्या हैं। ऐसा लग रहा है जैसे कोई एक पहिए पे साइकिल चला रहा है। आपने सर्कस में ऐसी साइकिल्स देखी होंगी या कई और जगह भी देखी होंगी जहाँ पर एक पहिए पर उसे चलाया जाता है, बैलेंस किया जाता है। मुझे ऐसा ही नज़र आता है कि जैसे कोई एक पहिए पर साइकिल चला रहा है। हो सकता है व्यूअर्स कि इस रिश्ते को चलाने के लिए या इस कनेक्शन को आगे बढ़ाने के लिए जो दो पहियों का साथ चाहिए था वो नहीं है। ऐसा लगता है बिल्कुल कि एक ही आ, एक ही एक ही सहारे पर ये गाड़ी चल रही है, या मैं कहूँ कि बिल्कुल बस थोड़ी सी होप बची है। ओके, यानी कि अभी भी पूरी तरह से जो भी इसको बैलेंस कर रहा है उसने अभी होप नहीं छोड़ी है, ऐसा लगता है। ऐसा लग रहा है कोई ऐसी सिचुएशन को संभालने की कोशिश कर रहा है जो ऑलमोस्ट ख़राब होने वाली है, कोई ऐसी परिस्थिति जो ऑलमोस्ट बस ख़राब होने वाली है लेकिन कोई उसे संभालने की कोशिश कर रहा है, बहुत मेंटेन करके बचाने की कोशिश कर रहा है, कोई ऐसी परिस्थिति। यस, हो सकता है व्यूअर्स आपके पर्सन को ना बाहर जाना, बाहर घूमना बहुत पसंद है, हो सकता है ट्रैवलिंग बहुत पसंद है, घर में ये बहुत कम रुकते होंगे, इनका बाहर जाने का बहुत मन करता होगा, ऐसा हो सकता है। Yes, okay, I can see the lips. Viewers ये आपके साथ फिजिकल होना चाहते हैं। I think they want to kiss you, they want to hug you, they want to feel you, but वो इनका पैशन है आपके लिए। Yes, okay, okay, this is a horse, this is a horse. मुझे ऐसा लगता है व्यूअर्स कि आप में से काफ़ी लोगों के लिए इनकी तरफ से कोई मैरिज प्रपोजल भी आ सकता है और ये भी लगता है कि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट फील कर रहे हैं। हम्म, I can see, I can see the moon in fact two times. मुझे ऐसा लगता है व्यूअर्स यहाँ पर कि वो खुद अपने इमोशंस को काफ़ी टाइम से छिपा रहे हैं, लेकिन कंफ्यूज वो आपके इमोशंस को लेकर हैं कि आप उनके लिए क्या फील करते हैं। मुझे लगता है व्यूअर्स कि कुछ ऐसा है जो इन्हें let go करने की ज़रूरत है, इन्हें रिलीज़ करने की ज़रूरत है। या तो इनके मन में कोई डर है वो वो रिलीज़ करना चाहिए इन्हें, या ये कुछ बहुत कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। ये सिचुएशन को ना नेचुरली अनफोल्ड नहीं होने देते, नेचुरली जो होता है आगे उसे होने नहीं देते, बहुत स्ट्रैटेजाइज करते हैं, बहुत ओवर थिंकिंग करते हैं, बहुत प्लानिंग करते हैं, ऐसा लग रहा है। आपको लेकर भी ये बहुत स्ट्रैटेजाइज कर रहे हैं, बहुत सोच रहे हैं कि वो आपसे कुछ पूछना चाहते हैं, लेकिन वो स्टेप बाय स्टेप आपकी तरफ बढ़ेंगे। I can see the snake here. मुझे ऐसा लगता है व्यूअर्स कि जैसे सांप अपनी अपर मोस्ट जो लेयर होती है उसको रिलीज कर देता है एक न्यू लेयर के लिए, तो मुझे ऐसा ही लग रहा है कि कुछ बदलाव ज़रूर आ रहा है उनकी फीलिंग्स में या उनके व्यवहार में, कुछ चेंजेस ज़रूर आए हैं उनके अंदर। पहले उन्होंने जो महसूस किया है और अब वो जो महसूस कर रहे हैं या अब जो उनका नज़रिया है वो थोड़ा बदला बदला है।
Yeah. Dogs are barking outside, ignore the background noise. मुझे लगता है व्यूअर्स ये अपने फ्रेंड्स से बहुत डिस्कस कर रहे हैं आपके बारे में, या कोई और काफ़ी क्लोज पर्सन हो सकता है जिससे ये डिस्कस कर रहे हैं आपके बारे में। ये बता रहे हैं किसी को कि ये आपको कितना मिस करते हैं या क्या क्या है ऐसा जो ये फील कर रहे हैं, किसी से तो शेयर किया है इन्होंने। यस, करियर को लेकर हार्ड हार्डवर्क कर रहे हैं ऐसा लगता है। हो सकता है ये किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या किसी गवर्नमेंट सर्विस में हैं, पर बहुत मुझे ऐसा लगता है काफ़ी मेहनत चल रही है इनकी। यस, ये बहुत जल्द कोई डिसीजन ज़रूर लेंगे क्योंकि इनके अंदर काफ़ी बदलाव आ चुका है जैसा देख पा रही हूँ मैं। ओके, ये तराजू की तरह दिखता है। हो सकता है व्यूअर्स कि जस्टिस मिलने वाला है। अगर आप जस्टिस चाहते थे तो आपको अब जस्टिस मिलने वाला है। हो सकता है इनकी तरफ से आपको कोई अपॉलोजी, क्योंकि यहाँ दोनों हाथ जुड़े हुए हैं तो हम नमस्ते करने के लिए हाथ जोड़ते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये माफ़ी भी मांगना चाहते हैं। यस यस यस, अपनी इमेच्योरिटी के लिए माफ़ी मांगना चाहते हैं। कुछ इन्होंने स्टूपिड आपको बोला है, कुछ स्टूपिड आपके साथ किया, कुछ बोला ऐसा जिस वजह से आप अभी तक हर्ट हैं। कोई बात इनकी ऐसी कही हुई हो सकती है जो आपको बहुत चुभ गई थी। या हो सकता है व्यूअर्स नो ऐसा लगता है जैसे जब आप उनके साथ होते हैं ना तो वो बहुत एनर्जेटिक, बहुत इंथुजियास्टिक या एंथुजियास्टिक, बहुत एनर्जेटिक, बहुत इंथुजियास्टिक और बहुत लाइक बहुत एक्साइटेड फील करते हैं। और जब आप उनके साथ नहीं होते हैं ना तो वो ऐसे ही ओवर थिंकिंग करते हैं, गहरी सोच में चले जाते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि वो आपकी ज़रूरत महसूस करते हैं, लाइक दे नीड यू। उनको ऐसा भी लगता है व्यूअर्स, ऐसा नहीं है कि उनकी लाइफ में कोई ऑप्शंस नहीं है, उनकी लाइफ में भी ऑप्शंस हैं, लेकिन फिर भी आपके पर्सन को किसी और ऑप्शन में कोई इंटरेस्ट नहीं है। यस, देयर आर ऑप्शंस। इनका मन तो ऐसा करता होगा कि ये भागकर दौड़कर बस आपके पास आ जाएं, क्योंकि मैंने कहा कि थोड़ा इंटीमेसी फील करते हैं ये आपके साथ, ये आपको फील करना चाहते हैं, आपको हग करना चाहते हैं, आपको किस करना चाहते हैं। सो फॉर दैट रीज़न आपको ऐसा लगता लग सकता है कि इन्होंने बहुत टाइम तक किसी और को भी आपके साथ साथ यू नो जगल किया है, किसी और के साथ साथ आपको भी डील कर रहे थे, पर इनकी जो फीलिंग्स हैं, इनके जो इनका ये जो इमोशन है, यस, इनके इमोशंस, इनकी फीलिंग्स आपके लिए ही व्यूअर्स हैं यहाँ पे, ऐसा लगता है आपके लिए ही फील करते हैं वो। हम्म। हो सकता है व्यूअर्स इनके नाम में डबल ए आता हो, वाई आता हो, एच आता हो, S M N R I E, I E, ये कुछ अक्षर हैं जो आपके या इनके नाम में आ सकते हैं। के ऑल्सो, के, यस। हो सकता है आपने रिसेंटली कोई सोशल मीडिया पर कोई फ़ोटो डाली है अपनी, या कोई डीपी वगैरह चेंज की है, तो इन्हें काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहे हो आप, क्योंकि ऐसा लग रहा है जैसे आपकी किसी तस्वीर को ये बहुत एडमायर कर रहे हैं या कुछ स्टॉक कर रहे हैं, पर ऐसा कुछ लग रहा है कि आपने कुछ न्यू किया है जिस वजह से इनका ध्यान आपकी तरफ और ज़्यादा आकर्षित हो रहा है। यस, इल्यूजन में है ये। इनका ये जो सेवेंटी परसेंट जो इनकी सोच है वो इल्यूजन में है। ये बहुत कुछ अज्यूम कर रहे हैं जो कि रियलिटी में है ही नहीं। आपने ऐसा कुछ नहीं किया होगा, कुछ नहीं बोला होगा, ये अज्यूम ज़्यादा कर रहे हैं। हम्म। जब तक ये ऐसा सोचते रहेंगे ना व्यूअर्स, कोई क्लैरिटी नहीं मिलेगी इनको। और ये आपसे जो भी सवाल पूछना चाहते हैं वो भी तभी पूछेंगे जब ये आपकी तरफ आने का डिसीजन लेंगे। और आपकी तरफ आने का डिसीजन मुझे लगता है अभी पेंडिंग है, क्योंकि ये अभी सोच ही रहे हैं बस। और आपकी तरफ आएंगे भी तो बहुत slowly slowly step by step, एकदम से आपको सब कुछ कन्फेस नहीं करेंगे, ये एकदम से सब कुछ नहीं पूछेंगे आपसे। यस, ये थोड़े नेगेटिव हो रहे हैं, अपना थॉट प्रोसेस नेगेटिव कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त आपको पॉजिटिव होने की बहुत ज़रूरत है व्यूअर्स। आप नेगेटिव नहीं सोच सकते हैं। अगर आप भी नेगेटिव सोचेंगे तो काफ़ी ब्लॉकेजेस क्रिएट हो जाएंगे यहाँ पर, ऐसा लगता है। मुझे लगता है अभी पूरी तरह से वो आपको जान नहीं पाए हैं, कंप्लीटली वो आपको नहीं जानते हैं। अभी और ज़्यादा ज़रूरत है कि ये आपको अच्छे से जानें, अंडरस्टैंड करें आपके बिहेवियर को, आपके नेचर को, आपके स्वभाव को समझें। There is still a lot to understand. Yes, तो ये थी व्यूअर्स रीडिंग कि आपके जो पर्सन हैं उनके मन में क्या चल रहा है। मुझे ऐसा लगता है काफ़ी गहरी सोच में डूबे हुए हैं और साथ ही साथ काफ़ी कन्फ्यूजन भी चल रहा है। इन्हें क्लैरिटी नहीं है, सच में क्लूलेस हैं ये, और किसी चीज़ से तो डरते हैं। इनकी फैमिली में कोई ऐसा इशू हो सकता है, करियर को लेकर भी बहुत चिंता में है, इसीलिए कुछ स्टेबल निकल कर नहीं आया है, कोई स्टेबल एनर्जी नहीं आई है। कभी सोच में पड़े पड़ जाते हैं तो कभी करियर की चिंता होने लगती है, कभी आपके पास आने के बारे में सोचते हैं तो कभी किसी चीज़ के बारे में सोचकर, थर्ड सिचुएशन के बारे में सोचकर डर लगने लगता है। इन्होंने अपने आप को चेंज तो बहुत किया है, ओके, लेकिन उस चेंज का क्या असर हुआ है इन पर ये समझ में नहीं आ रहा है कि इन्होंने मतलब क्या अपने अंदर अपनाया है, क्योंकि ये तो साफ दिख रहा है कि अट्रैक्शन इनका बढ़ चुका है, आपको लेकर जिज्ञासा, क्यूरियोसिटी, एक्साइटमेंट बढ़ चुका है, लेकिन अभी भी इनफ मोटिवेटेड नहीं है ये कुछ भी करने के लिए। ये इस टाइप के इंसान लग रहे हैं मुझे जो सोचते रहते हैं, ख्यालों में खोए रहना, लेकिन कुछ ज़्यादा करना नहीं। जैसे कि करियर को लेकर भी सपने ज़्यादा सजाना, बातें ज़्यादा करना, उस बारे में प्रयास करना लेकिन उतना नहीं। प्यार को लेकर भी सपने ज़्यादा सजाना, सपने देखना, डे ड्रीमिंग करना, लेकिन उसको लेकर असली प्रयास करना नहीं। मुझे लगता है ये गहरी सोच में डूबे रहते हैं बस, ये ओवर थिंकर हैं। जैसे कोई कटी पतंग क्लूलेस होती है, वैसे ही ये भी क्लूलेस हैं, किसी भी कंक्लूजन पर आ सकते हैं। जैसे कोई पतंग कहीं भी गिर सकती है कटी हुई, वैसे ये भी किसी भी कंक्लूजन पर आ जाते हैं कहीं भी, इन्हें खुद नहीं पता। तो ये स्टेबिलिटी नहीं है थॉट्स की, ये थिंकिंग की स्टेबिलिटी नहीं है, ये थोड़े से अभी फ्रेजाइल हैं मैं कहूँगी। और इनका जो मन है ना, वो बंदर की तरह कभी यहाँ कभी वहाँ उछलता रहता है, स्टेबल नहीं है इनके थॉट्स, आज यहाँ तो कल वहाँ। ये ऐसा भी सोच सकते हैं कि आज से मुझे अपने करियर पर फोकस करना है, प्यार व्यार से मुझे मतलब नहीं है, और अगले ही पल ऐसा या अगले ही दिन ऐसा भी सोच सकते हैं कि कि करियर तो इंसान फॉलो करता ही है लेकिन प्यार को थोड़ी छोड़ सकता है। तो इनके थॉट्स ना अभी स्टेबल नहीं है। इनका दिमाग ऐसा है कि किसी ने डरा दिया तो डर गए, किसी ने इनको भड़का दिया तो थोड़ा भड़क गए, <laughs> किसी ने प्यार जता दिया तो उस तरफ हो गए। तो मुझे मेच्योरिटी कम नज़र आती है। यस हम्म तो I hope इस रीडिंग से थोड़ा बहुत आइडिया मिला होगा कि इनका स्टेट ऑफ माइंड क्या है, क्या चल रहा है। बट स्टिल इसमें बहुत क्लैरिटी नहीं आई है क्योंकि मुझे भी दिख रहा है। तो I hope समझ में आया हो आपको कि कैसी सिचुएशन है इनकी। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, सब्सक्राइब करें Dream Tarot channel को और बन जाएं Dream Tarot family का हिस्सा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ सबसे पहले वो आप तक पहुँच सके। ओके, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि मैं पर्सनल रीडिंग नहीं देती, तो कमेंट्स में दिए हुए किसी भी कॉन्टैक्ट डिटेल का विश्वास ना करें। ओके व्यूअर्स, और आप, आपने मुझे अपना कीमती वक्त दिया, उसका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए फिर मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye family, bye bye angels, love you all, bye bye.